हे गाइज, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बढ़िया होंगे। तो गाइज ये सीरीज का सातवां क्लास है और हम लोग प्रीवियस सिक्स क्लास तक के वीडियोस को देख चुके हैं और उम्मीद है आप सभी प्रैक्टिस भी कर चुके होंगे। सो चलिए आज बनाते हैं एक प्यारा सा design. मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये design बहुत ही पसंद आएगा। सो यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट कीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियो हम आगे अपलोड करते रहें। इस design को आप pillow cover, table cloth या फिर इसके साइज को चेंज करके और बेडशीट पे भी बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा design है। और हाँ, यदि आप अभी तक क्लास सेवन के पार्ट वन नहीं देखे हैं तो पहले उस वीडियो को देखिए, क्योंकि उस वीडियो में इस design का स्केचिंग के साथ साथ उसे कपड़े पे प्रिंट करके भी दिखाया गया है। सो पहले उस वीडियो को देखिए, फिर इस वीडियो को देखिए तो ज़्यादा समझ में आएगा। इस वीडियो में इस design को paint करेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस design को बनाने के लिए हम पेन ब्रश जीरो फोर का यूज करेंगे और तीन कलर्स का यूज करेंगे, sap green twenty one, crimson red zero four and white colour. चलिए पहले लीफ बनाते हैं। लीफ के ऊपर वाले पार्ट में वाइट कलर फिल कर लेंगे और नीचे वाले पार्ट में ग्रीन कलर फिल कर लेंगे और फिर दोनों को मिक्स कर देंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स, आप पेन ब्रश के जगह पे ज़ीरो थ्री या ज़ीरो फोर नंबर का फ्लैट ब्रश भी यूज कर सकते हैं, वो भी इस design के लिए बेटर रहेगा। किसी भी प्रकार के कपड़े पे design बनाने से पहले कपड़े को अच्छे से धो लें ताकि उसमें जो केमिकल रहता है वो निकल जाए। इससे आपका जो design होगा वो लॉन्ग लास्टिंग होगा और आपका design कपड़े से कभी नहीं निकलेगा। इसके लिए हम एक स्पेशल वीडियो भी बनाए हुए हैं, तो यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि आप painting करते हैं तो वो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। तो प्लीज़ उस वीडियो को देखिए। फ्रेंड्स, यदि painting से जुड़ा कोई भी प्रश्न आपके मन में है तो आप कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट कीजिए, आपके प्रश्नों का जवाब आपको अवश्य मिलेगा। तो ये हमारा एक लीफ तैयार हो गया। चलिए अब दूसरा लीफ बनाते हैं। इसी तरीके से दूसरा लीफ भी बना लेंगे। सबसे पहले ऊपर वाइट कलर फिल करेंगे और नीचे ग्रीन कलर फिल करके फिर दोनों को मिक्स करेंगे।
पत्ते के बीच वाले पार्ट में वाइट कलर से लाइनिंग कर देंगे इस तरीके से। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। चलिए अब फ्लावर बनाते हैं। फ्लावर में भी हम दो कलर का यूज करेंगे। फ्लावर के पिटल्स के नीचे वाले पार्ट में रेड कलर और ऊपर वाले पार्ट में वाइट कलर ऐड करके और फिर दोनों को मिक्स कर देंगे इस तरीके से। बहुत आसान है इस डिज़ाइन को बनाना। यदि आप बिगनर्स हैं, आपको painting बिल्कुल नहीं आता है, फिर भी आप चाहें तो इसे आसानी से बना सकते हैं। सो, यदि आप कोई डिज़ाइन बनाना चाहते हैं और आपको painting बिल्कुल नहीं आती है तो एक बार इस डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे पूरा विश्वास है कि आप इस डिज़ाइन को आसानी से बना लेंगे। फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत होती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपकी हेल्प करूँगी।
बीच के पार्ट में येलो कलर का यूज करेंगे, येलो राउंड शेप बनाएंगे और फिर बीच में थोड़ा सा रेड कलर ऐड करके और फिर उसे मिक्स कर देंगे। देखिए कितना प्यारा सा लुक आ रहा है। इस तरीके से आप बहुत ही प्यारा सा design बना सकते हैं।
तो ये है हमारे इस डिज़ाइन का फाइनल लुक। उम्मीद है आप सबको ये डिज़ाइन बहुत ही पसंद आया होगा। सो अभी तक यदि आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार के एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching.